अब प्रशांत किशोर की पार्टी लालू परिवार के ऊपर हमलावर है और उनके ऊपर पोस्टर जंग जो है वो छेड़ दी है और बिना नाम लिए तेज प्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या का जिक्र किया है, जिसके बाद बिहार में सियासत तेज होना बिल्कुल तय माना जा रहा है, क्योंकि ये काफी पर्सनल अटैक है और इसके बाद ये तय हो चुका है कि आरजेडी की तरफ से कुछ ना कुछ बयान आने वाला है प्रशांत किशोर को लेके। क्या कुछ कह दिया है प्रशांत किशोर की पार्टी ने, ये सब कुछ आपको समझाऊंगा, एक एक पोस्टर आपको दिखाऊंगा, लेकिन उससे पहले मेरा परिचय जान लीजिए। मेरा नाम है रजत और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। प्रशांत किशोर की पार्टी जन सुराज और उसके कुछ नेता जो हैं वो लगातार आरजेडी के ऊपर हमलावर हैं। वैसे तो प्रशांत किशोर भी हमलावर हैं, कभी नीतीश, नीतीश कुमार के लिए, कभी तेजस्वी यादव के लिए, कभी लालू के ऊपर, कभी पूरे लालू परिवार के ऊपर। लेकिन ये जुबानी जंग अब पोस्टर जंग तक पहुंच गई है और किस तरीके से पोस्टर लगा करके पर्सनल टारगेट किया जा रहा है वो मैं आपको समझाने वाला हूं। किस तरीके से तेज प्रताप यादव की पत्नी ऐश्वर्या का जिक्र किया गया है, वो भी बिना नाम लिए, और किस तरीके से आरजेडी को एक बार फिर से निशाने पे लिया गया है, ये सब कुछ आपको बताने वाला हूं। तो देख लीजिए, सबसे पहले ये पूरा लालू परिवार है और इस सबको टारगेट कर रहे हैं प्रशांत किशोर और उनकी पार्टी। और ये जो पोस्टर है आप ध्यान से देखिए, इस पोस्टर में क्या लिखा गया है। जन सुराज के नाम से ये पोस्टर छपा है और ये पोस्टर लगाया कहां गया है, तो जहां पे आरजेडी, बीजेपी और साथ ही साथ जेडीयू का कार्यालय जो है वो काफी करीब है। तो मतलब ये पटना में पोस्टर लगा है, लगाया है अपर्णा यादव ने जो जन सुराज की नेता है, और वो लिखती है कि जो बहू का नहीं हुआ वो बिहार का क्या होगा, बिहार तो अब जन सुराज का होगा। अब देख लीजिए, जो बहू का नहीं हुआ, आप समझ सकते हैं किस तरीके से टारगेट किया गया है इस पोस्टर के माध्यम से लालू परिवार को कि जो बहू का नहीं हुआ, मतलब आप समझ जाइए जो इनकी पार्टी है वो सीधे तौर पे कुछ पर्सनल होके टारगेट कर रही है आरजेडी को, ताकि आरजेडी इससे बिलबिला उठे, आरजेडी को जो है वो आ, और ज्यादा समस्या हो, आरजेडी अपना आपा खो दे। और इसको लेके काफी पर्सनल तौर पे बयान दिया गया है कि जो बहू का नहीं हुआ वो क्या होगा। तेज प्रताप यादव और ऐश्वर्या की स्टोरी किसी से छुपी नहीं है, किस तरीके से दोनों में दूरियां बढ़ी और किस तरीके से ऐश्वर्या को लालू परिवार को छोड़ के जाना पड़ा और उसी को लेके ये टारगेट पोस्ट किया गया है, जिसके बाद बिहार में सियासत तेज हो गई है। दूसरा पोस्ट भी मैं आपको दिखा देता हूं। इन्होंने मतलब जो ये अपर्णा यादव हैं, इन्होंने इसी तरीके के पोस्टर बनवा बनवा के लगवाए हैं और उसके बाद बिहार में सियासत इसी वजह से गर्म हुई है। आप देख लीजिए, दूसरा पोस्ट क्या कर रही है कि अब यादव का मतलब दसवीं फेल नहीं होता, सीधे तौर पे तेजस्वी यादव को टारगेट किया है। दसवीं फेल, नौवीं फेल, आठवीं फेल, ये सारे अलंकार जो हैं वो तेजस्वी यादव के साथ जोड़े जाते हैं। और देख लीजिए, दसवीं फेल जो है वो अब यादव का मतलब दसवीं फेल नहीं होता है, अब यादव का मतलब ग्रेजुएट अपर्णा यादव होता है। अब फैसला वंशवाद पे नहीं, बिहार की जनता करेगी। और ये भी अपर्णा यादव ने अपने पोस्टर में छपवाया है, पोस्टर लगवाया है और इस पोस्टर के माध्यम से सीधे तौर पे तेजस्वी यादव को इन्होंने टारगेट किया है। फिर एक दूसरा पोस्टर इन्होंने लगवाया, इसमें लालू परिवार को ही टारगेट कर दिया है। नाम लिख के इसमें तो पोस्ट किया गया है कि लालू यादव ने देखा सिर्फ अपना परिवार, बाकी सभी सभी यादव नेताओं का किया राजनीतिक संहार। लालू यादव एकदम मेंशन करके लिखा गया है इसमें कि लालू यादव ने देखा सिर्फ अपना परिवार और बाकी सभी या, यादव नेताओं का किया राजनीतिक संहार। और ये भी पोस्टर जो है वो अपर्णा यादव ने ही लगवाया है। अपर्णा यादव जो कि जनसुराज की एक नेत्री हैं और ये काफी एक्टिव हैं पोस्टर वॉर के लिए और इनका पोस्टर जो है हर बार वायरल हो जाता है। एक बार फिर से देखिए वायरल हो रहा है। और प्रशांत किशोर की जो पार्टी है अब थोड़ी पर्सनल होती जा रही है, मतलब पर्सनल पर्सनल मुद्दे उठा रही है। देखिए ये पोस्ट तो फिर भी ठीक है, तेजस्वी का दसवीं वाला पोस्ट भी चल जाता है, लेकिन ऐश्वर्या को लेके एक पोस्टर बनवा के चिपकवा देना, हालांकि इसमें ऐश्वर्या का नाम नहीं लिखा गया है, नाम का जिक्र नहीं किया गया है, लेकिन उसके बाद भी बिल्कुल तीर निशाने पे लगी है। जो ये चाहते थे वो ये कर गए हैं, बिना नाम लिए, बिना नाम बताए ऐश्वर्या का ये जिक्र कर गए हैं। और ये कहीं ना कहीं तेज प्रताप यादव के साथ साथ तेजस्वी यादव को भी बड़ा चुभने वाला है। तेजस्वी यादव को दसवीं फेल करार देना, उनके नाम का पोस्टर लगवाना, यादव नेताओं का किस तरीके से संहार किया है लालू यादव, इस नाम का पोस्टर लगवाना, लालू यादव का नाम मेंशन करके उसके बाद ये सीधे तौर पे ऐश्वर्या के लिए पोस्ट करना, उनके लिए पोस्टर छपवाना और ये कहवाना कि जो बहू का नहीं हुआ वो बिहार का क्या होगा, बिहार तो अब जनसुराज का होगा। आप समझ जाइए इस तरीके के जब पोस्टर वॉर शुरू हुए हैं, थोड़ा सा पर्सनल हो गए हैं प्रशांत किशोर और उनकी पार्टी सीधे तौर पे तेजस्वी यादव को टारगेट कर रहे हैं, सीधे तौर पे प्रशांत किशोर जो है वो लालू परिवार को टारगेट कर रहे हैं। और अब उन्होंने एक नया मुद्दा ढूंढ निकाला है, मतलब जनसुराज की जो पार्टी है, और अब ऐश्वर्या को साथ में रख के, ऐश्वर्या का जिक्र करके बिना नाम लिए तेज प्रताप यादव खासकर और उसके साथ साथ पूरे लालू परिवार को टारगेट कर रही हैं। अब आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरीके से बिहार का माहौल जो है वो अलग हो गया है और बिहार में अब राजनीति थोड़ी पर्सनल हो गई है, जिसकी वजह से बिहार में बवाल होना तय है। आरजेडी इसके ऊपर क्या प्रतिक्रिया देती है, आरजेडी कुछ बोलती है कि नहीं, ये भी देखना खासा लाजमी होगा। लेकिन जिस तरीके का वो वॉर किया गया है, जिस तरीके से तीर छोड़ा गया है, बिल्कुल निशाने पे सटीक लगा है और आरजेडी की भी प्रतिक्रिया आनी लगभग तय हो गई है। बाकी इस खबर को लेकर और जिस तरीके से अपर्णा यादव जो खुद यादव हैं वो इस तरीके का पोस्टर लगवा रही हैं, इसको लेके आप क्या सोचते हैं, इसको लेके आपके मन में क्या कुछ चल रहा है, कृपया कमेंट कीजिए और अपना विचार हम तक पहुंचा दीजिए। बाकी आप देख रहे हैं जनता जंक्शन और मेरा नाम रजत है।